तेलंगाना असेंबली इंतखाबात के लिए वोटिंग का अमल लगातार जारी है। तेलंगाना की सभी 119 सीटों पर वोटिंग हो रही है। बाईस सौ नब्बे उम्मीदवार इस वक्त मैदान में है, तो वहीं सुबह सात बजे से वोटिंग का अमल शुरू हो चुका है। तीन घंटे से तीन घंटे का वक्त यहां पर हो चुका है और शाम पांच बजे तक वोटिंग लगातार जारी रहेगी। तो वहीं कुछ इलाके ऐसे हैं जहां पर सिर्फ चार बजे तक ही वोटिंग का अमल देखने को मिलेगा। हालांकि 119 में से 13 इलाके ही ऐसे हैं जहां पर चार बजे तक ही वोटिंग होगी। वोटिंग के लिए सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजाम किए गए हैं। तो तेलंगाना में बीआरएस कांग्रेस बीजेपी के बीच जबरदस्त टक्कर देखने को मिल रही है। तेलंगाना में बीआरएस सभी 119 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार चुकी है, जबकि बीजेपी सीट बंटवारे के बाद 111 सीटों पर लड़ रही है और बची हुई आठ सीटें अदाकार पवन कल्याण की पार्टी जनसेना के लिए छोड़ी हुई है। कांग्रेस ने भी अपनी हलीफ भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी को एक सीट दी है और खुद बाकी 118 सीटों पर लड़ रही है। तो काफी इंतखाबी तशहीर देखने को मिली। तो वहीं तेलंगाना में 119 सीटों पर वोटिंग का अमल लगातार जारी है और सुबह 9 बजे तक आठ फीसद ही वोटिंग हुई है। वोटिंग सेंटर के बाहर लोगों की भीड़ देखने को मिल रही है। हालांकि तीन घंटे का वक्त हो चुका है, लेकिन कहीं कहीं पर कसीर तादाद में लोग पहुंच रहे हैं, तो कहीं कहीं पर अभी ज्यादा भीड़ देखने को नहीं मिल रही है। कई बड़े लीडरान ने अपने अपने हक के रायदही का इस्तेमाल किया है। Asaduddin Owaisi ने अपना वोट डाला, जे किशन रेड्डी ने अपना वोट डाला। इसके अलावा स्टार अल्लू अर्जुन ने भी यहां पर अपना हक रायदही का इस्तेमाल किया है। तो अलग अलग लीडरान के वोट डालने का अमल भी यहां पर देखने को मिल रहा है। आज किशन रेड्डी भी अपनी पार्टी की जीत का दावा करते हुए नजर आए, तो दूसरी तरफ Asaduddin Owaisi ने अवाम से वोट करने की अपील की। इसके अलावा एक्स पर भी लगातार ट्वीट देखने को मिल रहे हैं, जहां पर तेलंगाना की आवाम से ये अपील की जा रही है कि वो ज्यादा से ज्यादा तादाद में बाहर निकलें और अपने हक रायदही का इस्तेमाल करें। तो तेलंगाना में वोटिंग का अमल लगातार जारी है। अभी सिर्फ तीन घंटे का वक्त यहां पर हुआ है वोटिंग के अमल को शुरू हुए हुए। तो दूसरी तरफ लीडरान यहां पर अपील कर रहे हैं कि अपने आ, सभी कामकाज को फिलहाल छोड़कर वोटिंग करने के लिए वोटिंग सेंटर्स का रुख करें। और खास करके जो नए वोटर्स हैं, जो फर्स्ट टाइम वोटर्स हैं, उनसे भी अपील की गई है कि वो अपने हक रायदही का इस्तेमाल करें। आपका एक एक वोट अहमियत का हामिल है। तो आप तस्वीरों में भी देख रहे हैं, Asaduddin Owaisi ने अपने हक रायदही का इस्तेमाल किया था। तो तेलंगाना से ये खबर भी सामने आ रही है। तो तेलंगाना के जनगांव में कुछ झड़प की खबर भी सामने आ रही है। कांग्रेस और बीआरएस के जो कारकुन हैं उनके बीच झड़प की खबर सामने आई है। तो कई जगह से इस तरह की खबरें भी सामने आ रही हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो वोटिंग का अमल है वो भी जारी है। तो तेलंगाना में 119 सीटों पर वोटिंग हो रही है। Asaduddin Owaisi ने भी Hyderabad के शास्त्री नगर में अपने हक रायदही का इस्तेमाल किया है। AIMIM सदर Asaduddin Owaisi ने अपना वोट डाला है। Hyderabad के शास्त्रीपुरम में ओवैसी ने अपने हक रायदही का इस्तेमाल किया। ओवैसी ने लोगों से कसीर तादाद में वोट डालने की अपील की है। अपने अपने घरों से निकले और अपने हक रायदही का इस्तेमाल करें। तो Asaduddin Owaisi किसी भी सियासी बयानबाजी से बचते हुए नजर आए। दूसरी तरफ जी किशन रेड्डी ने आवाम से वोट करने की अपील की, लेकिन उन्होंने कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। तो यहां पर ऐसे में देखना यह होगा कि क्या भाजपा और कांग्रेस केसीआर की हैट्रिक को यहां पर रोकने की कोशिश जो कर रहे हैं उसमें कामयाब हो पाते हैं या नहीं। तो चुनावी कई मुद्दे हैं, लेकिन अगर 2014 से देखा जाए तो जो कि टीआरएस थी, अब बीआरएस जो हो गई है उसका ही वर्चस्व यहां पर रहा है। लेकिन इस बार कांग्रेस और बीजेपी काफी अपनी जमीन मजबूत करने की कोशिश करती हुई नजर आई है।